किसी स्टॉक में अचानक से मैसिव मूव देखने को मिलता है, डाउनवर्ड हो या अपवर्ड हो, तब क्या आपके दिमाग में यह क्वेश्चन अराइज होता है कि अचानक से इस स्टॉक में इतनी बड़ी मूव कैसे आई और आपको ये मूव आने के बाद ही पता क्यों चला। इतनी बड़ी मूव आने के बाद आपके पास करने के लिए बस एक ही चीज़ रह जाती है, वह है रिग्रेट। लेकिन अब रिग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं मैसिव मूव के पीछे का हिडन सीक्रेट को रिवील करने वाला हूं, जिससे आप भी सही समय पे मोमेंटम स्टॉक को पकड़ पाएंगे और अपने पोजीशन को बना पाएंगे। आज हम फिर ओपन इंटरेस्ट और OI Spurts के एक और कॉम्बिनेशन को डिकोड करेंगे जो स्टॉक में इंसेन मूव को जनरेट करता है। इस वीडियो में हम बिल्कुल ही नए कॉन्सेप्ट और नए कॉम्बिनेशन को डिस्कस करने वाले हैं, सो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा। इस वीडियो में चार मेजर स्टेप्स होंगे, जिसमें पहला जो स्टॉक होगा वह शेयर सिलेक्शन का स्टेप होगा और यह शेयर सिलेक्शन मेथड बिल्कुल ही नया है। बिना देरी किए हुए चलिए शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो में पहला स्टेप मोमेंटम स्टॉक सिलेक्शन का है, जिसके लिए हम लोग ऑप्स्ट्रा का फ्यूचर बिल्डअप स्क्रीनर को यूज करने वाले हैं। जब ऑप्स्ट्रा के आप इस पेज पे आएंगे आपको बहुत सारे स्टॉक दिखाई पड़ेंगे और यहाँ दो तरह के ट्रेंड भी आपको दिखाई पड़ेंगे। एक यहाँ पे जो आपको ट्रेंड ओ आई बिल्डअप दिखाई पड़ेगा वो इंट्राडे का बिल्डअप दिखाई पड़ेगा, और दूसरा यहाँ पे मीडियम टर्म का पाँच दिनों को कंबाइन करके एक ओ आई बिल्डअप दिखाई पड़ेगा, जो एक तरह से ट्रेंड भी कह सकते हैं। तो यहाँ बहुत सारे शेयर आपको लिस्ट मिलेंगे, जितने भी एफ एन ओ के शेयर आपको यहाँ पे दिखाई पड़ेंगे, लेकिन सभी शेयर और इंडेक्स हमारे काम के नहीं है। तो हमें कौन सा स्टॉक चाहिए, इसके लिए हम लोग यहाँ पे फिल्टर यूज करेंगे। इस फिल्टर पे क्लिक करेंगे। सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप मैं यूज कर रहा हूँ। क्यों मैं सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप use कर रहा हूँ? क्योंकि मैं तेजी वाले स्टॉक को खोजना चाह रहा हूँ। आप चाहे तो सिग्निफिकेंट शॉर्ट बिल्डअप वाले स्टॉक को भी खोज सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपने पोजीशन को देख सकते हैं। तो आप देखिए सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप वाले स्टॉक को मैं सेलेक्ट किया हूँ। स्टिल आप देखेंगे यहाँ पे उन सब स्टॉक्स को इसने आपके सामने रखा है जहाँ पे सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिला है मीडियम टर्म में, या फिर सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिला है इंट्राडे में। मतलब जिस किसी भी स्टॉक के ऊपर इंट्राडे या मीडियम टर्म में सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिला है वह हमारे सामने रख दिया है। देखिए सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप क्या है, सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप वे स्टॉक रहते हैं जिनमें हमें मोमेंटम देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे आपको बहुत सारे स्टॉक अभी भी दिखाई पड़ेंगे कि इतने सारे स्टॉक में कौन सा स्टॉक को आपको ट्रेड के लिए यूज करना, आगे के लिए लेके जाना है, इसमें बहुत दिक्कत आएगी। इसके लिए एक और चीज़ करेंगे कि हम लोग एक और फिल्टर को यूज करेंगे। अब क्या करेंगे, आप इस जगह देखिए, इस फिल्टर पे क्लिक करेंगे। अब देखिए, अब हमारे सामने वही स्टॉक हमारे सामने आ गए जिनमें ज़बरदस्त मोमेंटम है। मतलब आप इंट्राडे में भी देखिए सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप है और मीडियम टर्म में भी सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप है। तो इस फिल्टर के यूज करने के बाद जहां चालीस स्टॉक हमें देखने को मिल रहे थे, अब हमारे पास केवल चार स्टॉक बचे हैं देखने के लिए। आप इन चारों स्टॉक को लें और इसके बाद आगे के स्टेप्स को फॉलो करें और एक एक करके वैलिडेट कर लें। तो जो मैं पहला स्टॉक लेने वाला हूं, जो आज के एग्जांपल के लिए मैं यूज करने वाला हूं, मैं इस स्टॉक को जी एम आर इंफ्रा को यूज करने वाला हूं और बाकी आप बाकी स्टॉक के संग अपने स्टेप्स को फॉलो कर लेंगे। तो शेयर सिलेक्शन के बाद हम लोग चलेंगे दूसरे स्टेप्स के ऊपर, जो है वैलिडेशन का स्टेप। वैलिडेशन के लिए हम लोग आएंगे ओ I spot के ऊपर, ओ आई स्पॉट पेज के ऊपर, और वैलिडेशन किस चीज़ का करना है। देखिए, वैलिडेशन हमें यह करना है कि जिस स्टॉक को हमने सिलेक्ट किया है क्या उसमें मोमेंटम है, और मोमेंटम फाइंड आउट करने के लिए जो बेस्ट पेज होता है एफ एन ओ स्टॉक के लिए, बेस्ट डेटा जो होता है वह है ओ आई स्पॉट का डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आप देखिए, आप यहाँ पे जी एम आर इंफ्रा देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई पड़ेगा और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट देखेंगे करीब उनतीस परसेंट का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट दिखाई पड़ रहा है। मतलब यहाँ पे मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है, तो यह स्टॉक हमारे काम का है और वैलिडेट होता है कि इसमें मोमेंटम हमें देखने को आगे भी मिल सकता है। हमने मोमेंटम स्टॉक को सिलेक्ट किया और उसके मोमेंटम को वैलिडेट किया। अगला जो स्टेप होगा वो आपका होगा कि कौन से लेवल हमारे लिए इम्पोर्टेंट लेवल हैं, कौन से लेवल इस स्टॉक में रेसिस्टेंस का काम करेंगे और कौन से लेवल सपोर्ट का काम कर सकते हैं। इसके लिए हम लोगों को तीसरे स्टेप में चलना होगा, जहां हम लोग यूज करेंगे ऑप्शन चेन का। मेजर लेवल फाइंड आउट करने के लिए हम लोग आ गए हैं अब जी एम आर इंफ्रा के ऑप्शन चेन के ऊपर। अब आइए देखते हैं कि कौन से लेवल मेजर रेसिस्टेंस होंगे और कौन से लेवल मेजर सपोर्ट होंगे। तो आपको एक लेवल दिखाई पड़ेगा नाइन्टी का, जहां आप देखिए इस जगह दो हज़ार तीन सौ तीस लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको दिखाई पड़ेगा और मामूली सा अनवाइंडिंग दिखाई पड़ेगा। इसके बाद जो अगला लेवल आपको दिखाई पड़ेगा रेसिस्टेंस के लिए वो सत्रह सौ अड़तीस लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको खड़ा दिखाई पड़ेगा, पचानवे का लेवल है। इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और मेजर रेसिस्टेंस का काम करेगा आपको इस जगह पच्चीस सौ के आसपास छब्बीस सौ का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है, स्ट्राइक है हंड्रेड का। तो ये तीन लेवल आपके, ये दो लेवल पचानवे और हंड्रेड के मेजर रेसिस्टेंस का काम करेंगे। इनफैक्ट नाइन्टी का जो भी जो लेवल है वह भी एक मेजर रेसिस्टेंस है, लेकिन आपका जी एम आर इंफ्रा इसके ऊपर है, तो एक तरह से इस रेसिस्टेंस को ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप सपोर्ट देखेंगे जी एम आर इंफ्रा के ऊपर तो नौ सौ चौरानवे लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको इस जगह दिखेगा, नाइन्टी का लेवल। इसके नीचे आपको सात सौ छब्बीस का ओपन इंटरेस्ट दिखाई पड़ेगा और पाँच सौ सत्रह लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आज ही एडिशन हुआ है। अठासी का लेवल काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिखाई पड़ता है। और इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और मेजर सपोर्ट होगा वो है आपको पचासी के लेवल पे मिलेगा, जहां ग्यारह सौ इकतालीस लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट दिखाई पड़ेगा। मतलब नब्बे के नीचे अगर देखेंगे तो ये पचासी तक सपोर्ट जोन में है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल की बात करेंगे कि इस जी एम आर इंफ्रा के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, तो वह लेवल आपको नाइन्टी का दिखाई पड़ेगा, जहां तेईस सौ का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड में दिखेगा और आपको पुट साइड में नौ सौ चौरानवे लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट दिखाई पड़ेगा। अब मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल क्यों है, अगर ये इसके ऊपर और भी टिकेगा तो यहाँ से हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी और जी एम आर इंफ्रा को तिरानवे की तरफ और पचानवे की तरफ लेके जाएगा और उसके बाद यह इसके ऊपर टिकेगा तो बहुत जल्द हमें जी एम आर इंफ्रा के ऊपर सौ के भी लेवल देखने को मिल सकते हैं। इसके नीचे फिसलेगा तो अठासी और पचासी तक के लेवल भी देखने को हमें मिल सकते हैं। तो ओवरऑल बात करें कि जी एम आर इंफ्रा पे ट्रेडिंग रेंज कौन सा दिखाई पड़ रहा है, तो पचासी से लेके हंड्रेड तक का आपका ट्रेडिंग रेंज दिखाई पड़ रहा है फिलहाल के लिए जी एम आर इंफ्रा के ऊपर। इस तरह से इंपॉर्टेंट लेवल फाइंड करने के बाद अब हम चलेंगे ओ आई बिल्डअप के ऊपर, जहां हम ओवरऑल ट्रेंड देखेंगे। एक बार फिर से हम लोग ऑप्स्ट्रा का ओपन इंटरेस्ट का फ्यूचर यूज करने वाले हैं जो बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है। जी एम आर इंफ्रा का ओ आई बिल्डअप आप देखेंगे तो इन सब स्ट्राइक के ऊपर आपको पुट राइटर्स दिखाई पड़ेंगे। इवन आप देखिए आपको इन the money put को भी राइट करते हुए लोग नजर आएंगे, सौ के लेवल पे जाके भी पुट राइट करते हुए नजर आएंगे लोग। साथ ही देखिए जिन लोगों ने पुट में लॉन्ग किया था उन्होंने अनवाइंड किया, मतलब उनके अंदर थोड़ा पैनिक आया और उन्होंने अपने पोजीशन को अनवाइंड कर लिया। दूसरी तरफ अगर कॉल में देखेंगे तो आपको कॉल में कॉल बाइंग होते हुए दिखाई पड़ेगा और इनफैक्ट एक सौ एक के लेवल तक हमें कॉल बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है और बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त कॉल बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है।
और इधर के लेवल पे अगर आप देखेंगे, I T M calls पे देखेंगे तो हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल रहा है, जो बता रहा है कि कॉल राइटर्स के अंदर थोड़े से पैनिक देखने को मिला है और वे पैनिक में अपने पोजीशन को अनवाइंड करते हुए नजर आ रहे हैं। तो एक तरह से यहाँ पे कॉल राइटर्स ट्रैप हुए हैं और जब कभी भी इस तरह से राइटर ट्रैप होते हैं तो एक अच्छा मूव हमें देखने को मिलता है। इसके ऊपर एक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे भी जरूर देख लीजिए कैसे ट्रैप राइटर्स बड़े मूव को कॉज करते हैं। तो ये हमारे चार स्टेप्स थे जिसमें यह पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है। लेकिन इसके अलावा एक बोनस चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि इस तरह के जब भी आप ओ आई बिल्डअप या ओ आई स्पॉट या ओपन इंटरेस्ट से रिलेटेड स्टॉक सेलेक्ट करते हैं तो उसके सिलेक्शन में कुछ मिस्टेक्स होती है। इवन सही से स्टॉक सिलेक्शन करने के बाद भी मिस्टेक हो जाती है जिसमें मूव देखने को नहीं मिलता है। उससे रिलेटेड एक वीडियो आपको आई बटन में मिलेगा, उसे ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आप उस तरह से ना फंसे किसी भी शेयर में। और जाते जाते कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। और आप अगर अभी तक देख रहे हैं वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।